जैसे कि आपसे भी लोगों बताएं कि Pokemon Ash की direct references को उनके anime series में avoid कर रहा है यानि कि वो ये भी ने दिखाना चाहरे है कि हम जिस anime को series को चला रहे हैं उसमें कभी Ash Ketchum exist भी करता था या नहीं ये तो unfair है बताना चाहिए लेकिन उसके भीजे भी reasons है बट अब मेरे को लगता है जहां तक मुझे लगता है जहां तक सब फैंस को लगता है बट में भी वो time आ चुका है कि Pokemon की original king यानि की legend the original protagonist Ash Ketchum को उसका comeback करना चाहिए और वो कैसे चलिए देखते हैं तो आप लोग इस वीडियो को पूरा इंट तक जरूर देखना क्योंकि इसमें बहुत सारी अच्छी अच्छी डीटियल्स नहीं cover करने आ लो जो कि Pokemon ने officially भी state किये है तो चैनल को subscribe करके बेले करो ताकि यसी Pokemon की updates, videos और Pokemon से related content पूरे worldwide और इंडिया में क्या चल रहा है तो आ लेट्स रूल ओन इंट वीडियो और जानते है कि कैसे आश केचम अपना comeback करने वाला है future में Pokemon में, तो लेट्स बिगान, तो Pokemon Horizons जो है वो आश से diverge करके new characters जो यानि की लिको और रहा है उन पे focus कर रहा है और उनकी जो story है हम लोग को दिखा रहा है, परहाप्स older fans यानि की ह हम लोग अभी भी वेट कर रहे है कि कैसे दो करके मतलब आश का comeback हो कुछ तो ऐसा दिखा जाए जिसमें आश केचम वापिस है, तो potential ways जो है जो कि मतलब जादा हाई chances बना रहे है अश के return करने पे, वो है special episodes, new movies और merchandise appearances जिससे आश केचम का return हम लोग को देखने मिल सकता है, episodes भी आऊंगा, बट यह जो है na potential ways है, यादि कि इन पर सबसे जादा chances बन रहे हैं, तो जैसे कि अब लोगों पता है, Pokemon Horizons को लगबग एक साल हो गया है, और एक साल से हम लोग को आश का hint तक देखने नहीं मिला है, काफी सूखा पड़ा है यार, Pokemon Community में सब कूछ, जो आश ही नहीं है, मतलब क्या ही चल रहा है, अब देखो 26th year की जो लेगसी है, वो एक कारेक्टर और मतलब आश केचम जो है अपने कंदू पर लेके चल रहा था, और अचानक से जो है नए कारेक्टर पर बहुत दर प्रिशर आजाता है Pokemon पर बहुत प्रिशर आजाता है Pokemon पर बहुत पर लेके चल रहेक्टर से उस रिस्पॉंसिबिलिटी उस लेगसी को बैर कर पाएंगे भी या नहीं, बट कैसे दो करके उन्होंने कर लिया थोड़ा बहुत समाल लिया, बट जो original फैंस है Pokemon के, जो एकदम पुराने वाले फैंस है, प्रू फैंस है, जीतने भी Pokemon fans हैं, लग अश वापिस आता है, तो हम लोगो यह रिवील कर सकता है, कि उसने क्या क्या इंप्रूब्मेंट की, इतने टाइम से वो बजी था, screen off था, मतलब सबसे छुपा हुआता अलग था, तो उसने क्या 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 इंप्रूब्मेंट की, कौन कौन से नए मूब्स और अबिलिटी तो मतलब वो बहुत ज़दा खीचेगा अपनी तरफ, तो एपिसोड जो है ना, काफी ज़दा थाए बार पर चला जाएगा, जब आएगा, अब देखो यह जो उन्हों स्टेप लिया है, काफी ज़दा रिस्की है, क्योंकि मतलब अगर यह चल जाता है, तो यह लोग हर ज चांसिस बन रहे हैं और पोकेमॉन ने उसके उपर क्या बोला है, तो एश जो है वो special episode में अपियर हो सकता है, क्योंकि जो special episode है, वो anime से कुछ हद तक अलग चलते हैं, और उसमें जो है, मतलब इस anime जो horizon चल रहा है, इसके अलावा जो ash है, मतलब ash की team है, मतलब ash की जितने companions friends उन सब को special episodes की रूप में वापिस दिखाया सकता है, क्योंकि anime में तो हम लोग को कोई hint नहीं मिल रहा है, और हो सकता है कि जब last battle or rising world tacklers जो villain team है, तो इसमें Ash मदद करे आके, तो काफी जादा legendary comeback हो जाएगा, अब दूसरी जो possibility हो काफी जादा है कि Ash कुड रिटर्न in a new Pokemon movie, तो जैसे कि अब लोगो बता है, 2020 के बाद कोई original Pokemon movie की installment नहीं आई है, कि Secrets of the Jungle आई थी, जो आई चूजवी वाले timeline को follow करती है, एक अलग universe के Ash को follow करती है, तो उसके वो है ना, उसका कोई link horizon से नहीं है, तो उसके आगे series आने वाली है, वो तो continue होगी movies, तो एक बात confirm है कि व वहाँ पे हम लोगों आई देखने मिल जाएगा, पहली बात यह है, तो ऐसा कुछ हम लोगों देखने मिल सकता है, कि जो rising world tacklers है, उनसे लड़ने Ash आ जाए, anime की अगर बात करें तो, वैसे तो वो जो original timeline की movies है, वहाँ पे हो सकता है, और जो different timeline की movies है, I Choose You, Power of Us और साथ में Secrets of Jungle की, वहाँ पे तो Ash देखने मिलने वाला है, क्योंकि वो movie की अलग continuity चल रही है, जहाँ पे Ash केचम हमेशा रहेगा, और वो movies हम लोग को मतलब देखने मिलते रहेंगे कुछ-कुछ सालों में, तो वहाँ पे से Ash नहीं जाने वाला है, और अगर anime ऐसा कुछ प्लान कर रहा ह Pokemon ने क्या बोला, Ash के रिटन के ओकर, वो भी मैं आपलों को बताता हूँ, तो Pokemon की जो Executive Director है, Kunihiko Yuyama, उन्होंने ये काया कि ये सिर्फ एक Matter of Time है, जहां पे Ash क्रीन पर नहीं दिख रहा है, तो उन्होंने कुछ टाइम के लिए मतलब स्क्रीन से ओफ कि Ash को, तो ये सब मित्स है कि Ash कभी वापिस ने आएगा, Pokemon के Executive Director ने बोला है, कि जो Original हमारा Ash है, जिसको हम लोग बचपन से देखते आए, Original Canon Timeline में, वो वापिस आने वाला है, और मतलब Matter of Time में, हम लोग Ash और Pikachu को रिएपीर करते हुए, देख पाएंगे स्क्रीन पे, और उन्होंने ये भी श्रेट किय है, कि जो Ash जब आएगा, तो उसकी एज फिर भी 10 साल की ही रहेगी, मतलब अगर वो बड़ा हो जाता, तो उसकी स्टोरी पे end mark लगा देते वो लोग, लेकिन अगर वो 10 साल का रहेगा, तो उसकी एक अलग सीरीज फिर से बन सकती है, जैसे Original Pokemon के एपिसोड पहले आते थे, आज के लिए इतना है, अप लोको मसदा होगा वीडियो में, अगर आप लोको वीडियो पस्तना है और इनफोरमेटिव लगा बेनिफिशल लगा क्यों कि मैंने ओफिशल चीज आप लोग को यहाँ पे क्लियर करके, रीसर्च करके बताईए, तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करना, ताकि मतलब पोकिमॉन की जितने भी अपडेट्स और वीडियो दे वर्ल्ड वाइड इंडिया, सब कुछ आप लोगो देखने मिले, और नोटिफिकेशन बेल ओन करना, क्योंकि 100 के सब्सक्राइबर्स पूरे होने वाले, तो जल्द अब सब्सक्राइब किसी अमेजिंग वीडियो में जब तक लेटर पोकिमॉन और अनिमे फैन बिने रहे, गुडबाई, टेक केर, लव यू अल और हैक्स वाचिंग दिस वीडियो